नमस्कार दोस्तों, बात करने वाले हैं इस वीडियो में bpcl स्टॉक के बारे में। स्टॉक लगातार जो है 480 के ऊपर आज दिन भर से सस्टेन करने का ट्राई कर रहा है। अगर 480 के ऊपर बंदी मिल जाती है तो पूरी संभावना है कि एक्स डिविडेंड होने से पहले पहले 490 से बानवे और लेस पॉसिबली 500 तक स्टॉक जाते हुए देखने को मिलना चाहिए। चैनल पर नए आए हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लें। तो देखिए कुछ और खबरें भी है वो मैं आपको दिखाऊंगा, उससे पहले डेली चार्ट की स्टेटस की क्या स्थिति है वो बात कर लेते हैं। तो देख सकते हैं आप स्टॉक ने 450 पे एक सपोर्ट लेकर वहां से लगातार अब कंटिन्यूस स्टॉक में ट्रेंड देख रहे हैं। रोज़ जो है दो दो तीन तीन परसेंट के गेन स्टॉक दिखाते हुए देखने को मिल रहा है। बीच में दो कैंडल जो है यहाँ पर रेड जरूर फॉर्म की है, उसके अलावा सारी कंटिन्यूस जो है ग्रीन ही फॉर्म करते जा रहा है। 480 के ऊपर स्टॉक टिका है, साथ ही साथ 375 के भी ये माइनर हर्डल थी उसको भी ब्रेक कर चुका है। अब बात कर लेते हैं एक बार इसके 5 मिनट के चार्ट की। तो ये देखिए आज का 5 मिनट का चार्ट अगर आप देखेंगे तो 477 के आसपास कल की क्लोजिंग थी, उसकी तुलना में 478 मात्र एक ही रुपया ऊपर स्टॉक खुलता है और दिन भर आप देख रहे हैं यहाँ छुटपुट बाइंग कंटिन्यू आपको जारी रहते हुए देखने को मिल रही है। साथ ही एक चीज़ ये देखें कि ये जो लाइन मैंने ड्रॉ की है 480 के प्राइस की है और उसके लगातार ऊपर स्टॉक 5 मिनट की चार्ट में आपको सस्टेन करते हुए देखने को मिल रहा है, यानी 480 के ऊपर स्टॉक टिक रहा है। बार बार चार सौ इक्यासी, चार सौ इक्यासी पॉइंट बीस के आसपास जाता है, फिर नीचे आता है, फिर चार सौ अस्सी पॉइंट पचास के आसपास फिर से इसमें थोड़ी बहुत बाइंग कंटिन्यूसली जारी है। तो बाइंग और सेलिंग का जो है एक बराबर सा दबाव दिख रहा है 480 के प्राइस के ऊपर। अब देखिए 480 का एक प्राइस इंपॉर्टेंट इसके लिए क्यों है वो आप बात करें तो ये देखेंगे मार्च के महीने में स्टॉक ने एक हाई लगाया था और फास्ट मोमेंटम ग्रो किया था, जो कि 375 से लगातार स्टॉक में अच्छी खासी तेज़ी बनी और 480 के आसपास स्टॉक गया था। उसके बाद भी आप देखेंगे तो 480 के आसपास जो है स्टॉक गया था। डिविडेंड डिक्लेयर होने के बाद स्टॉक 492 तक भी गया था, जो कि काफ़ी एक बड़ा ऊंचा लेवल था और वहाँ से लगातार फिसल के 450 पे सपोर्ट लिया। 450 तो इसके लिए एक अच्छा खासा बाइंग की रेंज थी नो डाउट, लेकिन वो लेवल तो खैर निकल चुके हैं। 480 के ऊपर इसको क्लोजिंग मिलने के बाद यहाँ पे करीब करीब आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं 400 जो है अट्ठासी से चार सौ बानवे के टारगेट, करीब करीब 490 के टारगेट और आपको यहाँ स्टॉक में आते हुए देखने को मिलने चाहिए, ऐसी पूरी संभावना है। लेकिन जो मार्केट के एक्सपर्ट्स हैं और वो यहाँ पे काफ़ी ऊंचे टारगेट इनिशिएट किए हुए हैं, उनका चार पाँच सौ बीस से तीस तक के भी टारगेट है। लेकिन एक्स डेट आने से पहले जो कि डेट 17 सितंबर 2021 record date है, मुझे नहीं लगता उससे पहले स्टॉक 500 ब्रेक करेगा, चार सौ नब्बे बानवे के हाईएस्ट लगाएगा। तब तक जो है स्टॉक की dividend ex, ex dividend date आ जाएगी और उस प्राइस में से 58 रुपीज़ लेस हो जाएंगे। तो देखिए कुछ मेजर डेट्स हैं जो कि ऑलरेडी आपको पता ही है, सब जानते हैं। record date जो स्टॉक की 17 सितंबर 2021 है, यानी 17 तारीख को जिसके डीमेट में स्टॉक्स होल्ड होंगे वो डिविडेंड के लिए एलिजिबल होंगे। 17 तक होल्ड होने चाहिए, चाहे आपने बाय कभी भी किए हैं, 17 को ये होल्डिंग में होने चाहिए, इतना सा इसका अर्थ है।
Period when dividend will be paid है, तो डिविडेंड की जो डेट है, एजीएम की डेट कंपनी की 27 सितंबर 2021 डिक्लेयर की हुई है। वहाँ पे शेयर होल्डर से फाइनल डिविडेंड है, इसलिए अप्रूवल ली जाएगी और उसके 30 दिनों के अंदर अंदर, ये देखिए within thirty days of declaration at AGM, तो 30 दिनों के अंदर अंदर ये डिविडेंड आ जाएगा, यानी 20 अक्टूबर के अंदर अंदर आपके बैंक में डिविडेंड आना आ जाना चाहिए। मोस्टली जो है करीब 3 वीक के आसपास, एजीएम के 3 वीक के बाद के अंदर अंदर जो है डिविडेंड आ जाता है, इसलिए अक्टूबर के महीने में डिविडेंड मिल जाएगा। उसके अलावा कंपनी ने आज की डेट 2 सितंबर 2021 को ये एक न्यूज़पेपर एडवर्टाइजमेंट ऑन एजीएम जारी किया है, जो कि 27 तारीख को एजीएम है, और ये न्यूज़पेपर में भी इन लोगों ने पब्लिश किया है, इसका डेटा जो है एक्सचेंजेस को जारी किया है। उसके अलावा एक रिसेंट अपडेट और है वो मैं आपको बता दूं, financial bid for BPCL after September, सितंबर के बाद जो है फाइनेंशियल बिड आती हुई देखने को मिल सकती है। एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट जो है ऑलरेडी 3 कंपनियों ने सबमिट किया है, वो बार बार नाम मैं नहीं लूँगा, आप सभी जानते हैं कौन सी 3 कंपनियां हैं। तो देखिए फाइनेंशियल बिड यहाँ पे खबर आई है कि ये सितंबर के बाद आते हुए देखने को मिल सकता है। थोड़ी सी खबर और देख लेते हैं। Initially the department of investment and public asset management DIPAM wanted to conclude the BPCL transaction by June quarter, but the second wave of Covid delayed the processes. The due diligence process is going on, it will take some more time, a senior official said. तो देखिए ड्यू डिलीजेंस का है, यानी चर्चाएं चल रही है कि ये भाव ये भाव दे दो, वो भाव दे दो, और जो भी ड्यू जिसको ड्यू डिलीजेंस इस तरह की चीज़ चल रही है और इसमें थोड़ा समय और लग सकता है, इस तरह की खबरें निकल कर आ रही हैं। तो देखिए एक लास्टली एक टॉपिक पे और बात कर लेते हैं कि क्या डिविडेंड के लिए इसे बाय किया जाना चाहिए। तो सिर्फ डिविडेंड के लिए बाय करें तो रहने दीजिए, इसका डिविडेंड के लिए बाय करने का कोई खास तर्क नहीं रहेगा आपके पास, क्योंकि अगर आपका अमाउंट 5000 से ऊपर जाता है, डिविडेंड का 10% आपका टीडीएस कट के आएगा, तो वहाँ पे कुछ खास बेनिफिट आपको नहीं होगा और प्राइस में सीधे अट्ठावन रुपये लेस होकर ये स्टॉक आपको चार सौ चालीस रुपये, चार सौ तीस रुपये के आसपास देखने को मिलेगा एक्स डिविडेंड होने के बाद। तो फिर अगर किसी का व्यू लॉन्ग है, डाइवेस्टमेंट प्ले करना चाहते हैं, तो यहाँ आराम से जो है विचार बना सकते हैं। मैंने खुद ने इसमें बाइंग की हुई है, आपको दिखा देता हूँ। तो देखिए जैसा कि आप देख सकते हैं, मैंने पहले भी दिखाया है, जब जब मैं किसी शेयर की बात करता हूँ और वो शेयर मेरे पोर्टफोलियो में होता है अगर, तो मैं वो पोर्टफोलियो आपको ज़रूर दिखाता हूँ। जैसा कि आप जानते होंगे हमेशा से दिखाते आया हूँ। 390 के प्राइस में मैंने 2660 शेयर्स यहाँ बाई किए हुए हैं, बाईस करीब 23% का रिटर्न अब तक मिल चुका है। पाँच रुपये उन्नीस रुपये डिविडेंड अब तक इसने इस साल दिए हैं, वो मुझे मिल चुका है। अट्ठावन रुपये अभी मिलना बाकी है। तो किसी का डिविडेंड के साथ साथ अगर डाइवेस्टमेंट का प्ले है, यानी ये जब कंपनी डाइवेस्ट हो जाएगी तब तक के लिए आप इसको होल्ड करना चाहते हैं, तो फिर अभी सीएमपी पे भी बाय करें तो भी कोई बुराई नहीं है, अच्छे खासे वैल्यूएशन स्टॉक को मिलेंगे। तो ये चीज़ ध्यान में रखिए, सिर्फ डिविडेंड के लिए बाइंग ना करें। चलिए bpcl के बारे में बात कर लिए। लगातार स्टॉक पिछले दिनों से फोकस में बना हुआ है, कई तरह की खबरें आ रही है स्टॉक के बारे में। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। धन्यवाद।